इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि अभी अगर आप सैनिटाइजेशन का बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा कि इस बिज़नेस के क्या फ़ायदे हैं और कैसे बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम investment से आप इस बिज़नेस को अपने घर से शुरू कर सकते हैं और किस तरीके से आप एक सक्सेसफुल बिजनेस तैयार कर सकते हैं। कौन है आपका कस्टमर, कहाँ से इक्विपमेंट मिलेगा, क्या आपकी लागत है, कितना वर्किंग कैपिटल चाहिए, पूरा चीज़, पूरा केस स्टडी मैंने इस वीडियो में आपके लिए बनाया ताकि आप एक सक्सेसफुल सैनिटाइजेशन का बिजनेस शुरू कर सके आप आसानी से अपने घर से। तो इस वीडियो को देखें पूरे अंत तक, पूरा डिटेल्स आपको मिल जाएगा और इसके बाद आपको पूरा नॉलेज मिल जाएगा किस तरीके से आप एक सफल बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो StartupYogis में जैसे आप जानते हैं कि एक स्टार्टअप, एक सफल स्टार्टअप शुरू करने के लिए जो जो चीज़ सीखना पड़ेगा वो आप सीख सकते हैं StartupYogis में। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको रेगुलर बेसिस पे बहुत अच्छे अपडेट्स मिलेंगे, बहुत अच्छे वीडियोस मिलेंगे। उसी के साथ साथ अगर आपको पर्सनल गाइडेंस चाहिए, आप अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहिए, आपको हेल्प चाहिए, तो आप हमारे इस प्राइवेट ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं जहाँ पर आप अपने क्वेश्चन क्वेरीज पूछ सकते हैं। और अगर आप अपना बिजनेस शुरू कर रहे हैं, आपको गाइडेंस चाहिए, सपोर्ट चाहिए, तो हमारे ग्रुप में आपको सपोर्ट मिलेगा। हमारी टीम जो है आपको सपोर्ट करेगी ताकि आप अपने बिजनेस को सक्सेसफुल बना सकें। तो इसका लिंक आपके स्क्रीन पे दिया हुआ रहेगा या डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा। तो जुड़िए हमारे फेसबुक ग्रुप के साथ और पाए हैंड होल्डिंग सपोर्ट, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे आप जानते हैं कि अभी आज के दिन में इस महामारी के कारण सैनिटाइजेशन एक बहुत बड़ा कंसर्न हो चुका है। आपको हमेशा अपने हाथ, पाँव, मुंह, हर जगह, हर चीज़ आपको सैनिटाइज़ करना पड़ता है। और बाहर से जब आप आते हैं हर बार आप हाथ मुंह धोते हैं, बहुत लोग नहाते भी हैं। तो यहाँ पे सैनिटाइजेशन जो है वो बहुत बड़ा एक कंसर्न हो चुका है और कंसर्न की वजह से ये एक बहुत बड़ा डिमांड भी हो चुका है। तो अभी आप जैसे देखेंगे कि सैनिटाइजेशन पे बहुत ज़्यादा आपका investment हो रहा है, इसकी बहुत ज़्यादा जो है रिक्वायरमेंट है। तो अभी इसमें आप अपना एक स्टार्टअप, सफल स्टार्टअप, अभी एक समय है, बहुत अच्छा एक स्कोप आपको मिला है कि इस जगह पे कम लागत में आप आसानी से अपना एक सफल बिजनेस शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट है, इसकी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है। ये ऐसा नहीं कि फैंसी चीज़ नहीं है, ये आपके एसेंशियल्स में आ जाता है और ये एसेंशियल सर्विसेज में इंक्लूडेड है। तो इस जगह पे अगर आप इस बिज़नेस को शुरू करना चाहते हैं या शुरू करते हैं तो आपके possibilities of become a successful business owner will be very very high. तो सबसे पहले हमें जो करना पड़ेगा वो है हमें कस्टमर एनालाइज करना पड़ेगा। कोई भी बिजनेस शुरू करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपका कस्टमर कौन है। तो यहाँ पे हम प्राइमरीली अर्बन ड्वेलर्स, जो मतलब अर्बन एरियाज़ में रहते हैं, सेमी अर्बन एरियाज़ में रहते हैं, अपार्टमेंट है जिनका खुद का पर्सनल गाड़ी है, उनको हम टारगेट करेंगे। Offices, स्कूल, colleges, जितने भी आपके जो मास गैदरिंग होते हैं उनका वो है आपका टारगेट ऑडियंस, वो है आपके कस्टमर बेस। तो यहाँ पे बेसिकली आपके बायर्स, आपके यूज़र्स होंगे। कौन आपका यूज़र्स होंगे? आपके यूज़र्स होंगे और सिटीजन्स या फैमिली मेम्बर्स, जिनको ऑब्वियसली अपने फैमिली को सेव करना है, खुद के सिटीजन्स को सेव करना है। तो यहाँ पे आपके बायर्स कौन है, मतलब आपको पेमेंट कौन करेगा, क्योंकि जब भी आप कोई बिजनेस करते हैं यूज़र्स और बायर्स जो होता है वो कम्प्लीटली डिफरेंट होता है। यूज़र का मतलब आपका जो सर्विस है वो कौन यूज़ करेगा, बायर मतलब कौन आपको पैसा देगा, इसके लिए आपको कौन पेमेंट करेगा, ये जानना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपका यूज़र बायर आपका एनालिसिस सही नहीं होगा तो फिर इस जगह पे बहुत दिक्कत। तो यहाँ पे आपके बायर कौन होंगे, मतलब कौन आपको पैसा देगा। ऑब्वियसली अपार्टमेंट ओनर्स, बहुत वाइड एरे है इसमें, ये इसका इतना बड़ा स्कोप है। अभी अगर आप शुरू करते हैं आसानी से आप इसको मार्केट को डोमेन कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं, कस्टमर पकड़ना आसान हो जाएगा। अपार्टमेंट में जो सोसाइटीज़ होती हैं वो उनको रिक्वायरमेंट होती है अपनी सोसाइटी को, एंट्रेंस को आपका सैनिटाइज करने की। व्हीकल ओनर्स, सोचिए कि मैं अपना खुद का गाड़ी चलाता हूँ, उसको सैनिटाइज करना पड़ेगा। या फ्लीट ओनर्स जिनका पास टैक्सी है, बस है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग ट्रैवल करते हैं, ऐसा आप जो ट्रांजिट के लिए सामा ट्रांजिट के लिए जो व्हीकल ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज रिक्वायर्ड होता है, जो टैक्सी ओनर्स होते हैं, बस ओनर्स होते हैं, उनके साथ आप संपर्क कर सकते हैं। उसी के साथ साथ आप स्कूल, colleges, इंस्टीट्यूट जहाँ पे लोगों की मास गैदरिंग होती है, religious places जैसे मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आते हैं, बहुत ज़्यादा भी नहीं, अगर कुछ सौ, डेढ़ सौ, सौ लोग भी, दस लोग भी आते हैं, वहाँ पर भी सैनिटाइज़ करने की ज़रूरत पड़ती है। आप इस इस तरीके से रेस्टोरेंट भी हो चुके हैं, होटल्स हो गए हैं, हॉस्टल्स हो गए हैं। तो इसी तरीके से आपको इस जगह को टारगेट करना पड़ेगा, इन इन एरिया को टारगेट करना पड़ेगा जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग रहते हैं या आपके गैदरिंग होता है। जैसे offices हो गए, आप कोई भी ऑफिस में जाओ, अभी आईटी ऑफिस हो गया, कोई भी ऑफिस हो गया, वहाँ पे ये रिक्वायरमेंट होता है कि हर दो घंटे बाद बाद, एक घंटे बाद बाद आपका फ्यूमिगेशन करना पड़ता है, sanitization करना पड़ता है। हॉस्पिटल्स हॉस्पिटल्स में हालांकि उनका एक अपना सिस्टम होता है, पर फिर भी जैसे नर्सिंग होम्स होते हैं, क्लिनिक्स होता है, वहाँ पे भी आप उनको टारगेट कर सकते हैं। तो ये इतना बड़ा, देखिए इतना बड़ा आपका स्पेस हो जाता है जहाँ पे आप टारगेट कर सकते हैं और ये आपका यूज़र बेस तैयार हो जाता है। ये ऑलरेडी आपके बायर बन चुके हैं जो आपका सर्विस लेना चाहते हैं। ये देखिए आपका लिस्ट में भी नहीं आ रहा, मैं और भी यहाँ पे एडअप कर सकता हूँ, पर मार्केट इतना बड़ा है, इतना बढ़िया है कि आप आसानी से इसको पकड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि असल में ये सैनिटाइजेशन चीज़ क्या है, क्योंकि एग्जिस्टिंग बिजनेस अगर है उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो ये आपका एक कंपनी है जिनका फ्रेंचाइजी है, ये आपका यू क्लीन बोल के एक कंपनी है, उनका एक नया वेंचर है। तो यहाँ पे external sanitization, commercial, vehicular, high risk area, high risk area मतलब आपके हॉस्पिटल हो गए, आपका क्लिनिक हो गया, जहाँ पे हमेशा आपके रेगुलर बेसिस में सैनिटाइजेशन की ज़रूरत होती है। वेहिकुलर जैसे मैंने आपको कहा, कमर्शियल एरियाज जैसे school, colleges, institutes, hotel, restaurants, बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं, ये आपके इसके अंदर आ जाते हैं। एक्सटर्नल सैनिटाइजेशन मतलब अगर आपका एक्सटर्नल लोकेशन में कोई भी अगर पार्क है, ऐसा जगह है जहाँ पे लोग आते जाते हैं, बच्चे आते जाते हैं, तो उसका भी आपको सैनिटाइजेशन करना पड़ता है। तो इसी तरीके से ये जो मार्केट है आपके लिए खुला पड़ा हुआ है और इस जगह पे आप इसको आसानी से अप्रोच कर सकते हैं।
उसी के साथ साथ यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं, अगर आप फ्रेंचाइजी इंडिया में जाते हैं तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कुछ ऐसे कंपनीज है जो अपना फ्रेंचाइजीज ऑफर कर रही हैं। मतलब ये रेडीमेड बिजनेस है जो चल रहा है। यहाँ पे आपका पंद्रह परसेंट रॉयल्टी है, तो सोचिए आपका मार्जिन कितना हाई होगा। यहाँ पे इन्वेस्टमेंट दिया गया है पाँच से दस लाख रुपए पर आप आसानी से, जैसे आप देख पा रहे हैं कि कोल्ड फॉगिंग, हॉट फॉगिंग, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आपके आ जाते हैं। इंडस्ट्रियल, आपका कमर्शियल प्लेसेस का फुमिगेशन, और इसी तरीके से आप सैनिटाइजेशन पे काम कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको पता ही होगा, आपने ज़रूर ऐसा देखा होगा, वीडियोस देखा होगा, या अगर आप कहीं पे ऑफिस में जा रहे हैं तो आप देखेंगे घंटों दर घंटे, एक दो घंटे बीच बीच में कोई एक बंदा आता है ऐसा एक मशीन लेके और आपका स्प्रे करता है, आपका लिक्विड जो है वो छिड़कता है। तो इसी तरीके से आप भी अपना बिजनेस जो है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तो रुमाल बांध के, this is not a very healthy way of doing it, not a proper way और a professional way of doing it. आपको पीपी किट पहनना चाहिए, प्रॉपर गैस मास्क पहनना चाहिए, क्योंकि employee safety is very big concern जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। पर फिर भी यहाँ पे ये आपका क्लोथिंग कोई स्टोर लग रहा है जहाँ पे ये सैनिटाइजेशन Fumigation किया जा रहा है। और उसी के साथ साथ जैसे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे व्हीकल का सैनिटाइजेशन कर सकते हैं, लोकल आपका कमर्शियल एरियाज, फॉगिंग से वैसे बहुत सारे जगह पे स्पेशली आपका टारगेट होना चाहिए कि रेसिडेंशियल एरिया में, क्योंकि कमर्शियल एरियाज में ऑलरेडी उनका एक लॉन्ग टर्म बिजनेस या लीजिंग का ऐसा बिजनेस हो जाता है, तो उसको पेनिट्रेट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि इस तरीके से रेसिडेंशियल एरिया जहाँ पे ज़्यादा भीड़ नहीं है और पेनिट्रेशन और कमर्शियल जो बिजनेसेस होते हैं जिनका सौ करोड़ का, दस करोड़ का, करोड़ करोड़ का बिजनेस है, वो इस जगह पर नहीं आना चाहता है, क्योंकि इतना छोटा मार्जिन में कोई काम नहीं करना चाहता है। पर अगर आप अपना बिजनेस शुरू कर रहे हैं, आप इतने कम खर्च में इसको शुरू कर सकते हैं कि आपको ज़्यादा इतना बड़ा जो कॉम्पिटिटर है इससे लड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं कि process it's very simple and easy. आपका लोकेशन हिसाब से आपका, जैसे मैंने कहा कि safety is a very big concern, आपको सेफ्टी पे ज़रूर ध्यान रखना पड़ेगा, सेफ्टी आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। और जैसे आप देख पा रहे हैं home sanitization has become a very big business in Saudi India में भी बहुत ये ग्रो कर रहा है। इसका डिमांड इतना है कि इसको सप्लाई नहीं दिया जा रहा है। और इसमें जो सिस्टम है, जो भी अपैरल है, बहुत ही सस्ता है, आप आराम से कर सकते हैं। यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं कि पीपीई किट के साथ और आपका ये Fumigation या फॉगिंग मशीन या स्प्रेइंग मशीन के साथ ये आपका पूरा बिल्डिंग है, पूरा अपार्टमेंट, पूरा रूम जो है उसको सैनिटाइज कर रहे हैं। It's a very simple and easy process. जैसे आप देख पा रहे हैं कि इन्होंने पीपीई किट पहना हुआ है, नॉर्मल मास्क पहना हुआ है, थ्री प्लाई मास्क पहन के, ये गैस मास्क पहन के पूरा जो एरिया है, पूरे घर को ये सैनिटाइज कर रहे हैं। तो अभी इस जगह पे इट्स ऑल्सो यहाँ पे ये भी आप देख पाएंगे कि यहाँ पे आपका ऑफिस स्पेस है, आपके चेयर टेबल कभी भी, क्योंकि ये छू छूने से फैलता है, ये पूरा जो रोग है, महामारी जो है, ये छूने से फैलती है। आपको पूरा एरिया जो है वो क्लीन अप करना पड़ेगा, साफ़ सुथरा रखना पड़ेगा। It's not a very high skill labour job जिसके बारे में बात करूंगा, और आसानी से आप इस जगह पे इस तरीके से आप अपने कस्टमर्स को सैनिटेशन का या आपका पूरे सैनिटाइजेशन का सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं।
तो चलिए बात करते हैं कि क्या-क्या इक्विपमेंट आपको यहाँ पे चाहिए इस बिज़नेस को शुरू करने के लिए। तो सबसे पहले जैसे मैंने कहा कि आपको एक स्प्रेयर चाहिए होगा या फॉगिंग मशीन चाहिए होगा। स्प्रेयर यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हैं, this is run by a machine. या आपका मशीन के माध्यम से आपको हैंड पंप नहीं करना पड़ेगा, ये मशीन के माध्यम से ये काम करता है। यहाँ पे टू स्ट्रोक इंजन है, यहाँ पे छोटा सा एक पेट्रोल इंजन भी रहेगा इसका, two stroke two stroke engine है। और ये टिपिकली आपके खेती बाड़ी में यूज़ होता है, पर यहाँ पे क्योंकि आप disinfectant छिड़केंगे तो इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आप अमेज़न में देख सकते हैं कि 8500 इसका लिंक आपका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। और उसी के साथ साथ आपका अगर उतना बजट नहीं है, साढ़े आठ हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, आप ये मैनुअल मशीन देख सकते हैं जहाँ पे हैंड पंप करना पड़ता है और साइड में आपका स्प्रेयर रहता है और ये भी आपका अराउंड पाँच से दस लीटर का, सोलह लीटर का है। तो इसी तरीके से आप ऐसे स्प्रेयर को इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं अलग अलग नोज़ल टाइप का होता है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। टिपिकली आप ये पिंक कलर का यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पे मिस्ट निकलती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एरिया आप कवर कर सकें, कम लिक्विड खर्चा किए। और ये पीठ में आप एज अ बैग डाल के आप इसको इस्तेमाल करते हैं। कॉस्ट इफेक्टिव तीन हज़ार नौ सौ रुपये का। उसी के साथ साथ यहाँ पे हैंड स्प्रे अगर आप ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, इसी से शुरू करना चाहते हैं, तो ये भी आपका चार सौ रुपये का गार्डन स्प्रेयर बोलते हैं इसको, इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको पंप करके एयर प्रेशर के साथ आप इसको नोज़ल ओपन करते हैं और आपका जो disinfectant या लिक्विड है वो स्प्रे होता है। और ये भी एक मैकेनाइज्ड है, ये भी तीन हज़ार छः सौ रुपये, तीन हज़ार सात सौ रुपये का है। और लिक्विड जो डालना है उसके बारे में भी तो पता होना पड़ेगा ना। तो लिक्विड जैसे आप देख पा रहे हैं साढ़े छः सौ रुपये में आपका पाँच लीटर का रिफिलेबल डिसइनफेक्टेड आप यहाँ पे ऑनलाइन में परचेस कर पाएंगे। अगर आप मार्केट में जाके परचेस करते हैं तो वहाँ पे और भी सस्ता आपको मिलेगा। तो ये सारे चीज़ें जो हैं आप परचेस कर सकते हैं और इसी से आप अपना जो सैनिटाइजेशन, जैसे आप देख पा रहे हैं, it's all about making sure कि जो भी एरिया आप साफ़ सफाई कर रहे हो उसका हर एक एरिया जहाँ पे इंसान टच कर सकता है उस एरिया को आप क्लीन कर रहे हो, उस एरिया को आप disinfectant कर रहे हो। ऐसा नहीं कि आपने सिर्फ स्प्रे करके छोड़ दिया, आपको क्लीन भी करना पड़ेगा माइक्रोफाइबर क्लॉथ या कोई भी कॉटन क्लॉथ के माध्यम से। जैसे आपने देखा था पिछले वीडियो में कि किस तरीके से यहाँ पे लोग जो है इसको साफ़ कर रहे थे माइक्रोफाइबर क्लॉथ के माध्यम से। तो इसी तरीके से आप जो है अपना काम बखूबी से कर सकते हैं। आपका हाथ में देखिए एक हैंड स्प्रेयर है और यहाँ पे पिछले जगह पे उन्होंने आपका एक स्प्रेयर मशीन, ये जो बैक का जो स्प्रेयर मशीन वो यूज़ कर रहे हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि कौन से लोकेशन में आपको ये शुरू करना चाहिए। ये आइडियल लोकेशन है आपका अर्बन एरियाज़। अगर आप मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, नोएडा ऐसे जगह पे रहते हैं तो अर्बन एरियाज़ या semi urban areas. Semi urban areas मतलब जो आपके सिटीज़ या आपके टाउन्स होते हैं उस एरिया में आप शुरू कर सकते हैं, जहाँ पे आपका ऑफिस और प्राइवेट कंपनीज़ ये ज़्यादा जो है वो शुरू हो रही है। अपार्टमेंट, रेसिडेंशियल अपार्टमेंट जो है जहाँ पे आपके अवेलेबल है, वहाँ पे आप इस बिज़नेस को, इस सर्विसेज को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो अगर आप बहुत ज़्यादा रूरल एरियाज़ में रहते हैं तो वहाँ पे इसका मार्केट उतना नहीं होगा, क्योंकि ऑब्वियसली रिक्वायरमेंट भी उतनी नहीं होगी और पॉपुलेशन भी उतना डेंस नहीं होगा। पर जहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा है, जैसे residential area, office spaces, city town या अर्बन एरियाज़, यहाँ पे आपका कस्टमर बेस तैयार है।
तो चलिए आपका कैपिटल कितना खर्चा करना पड़ेगा बिजनेस शुरू करने के लिए। वर्किंग कैपिटल की अगर बात करें तो वर्किंग कैपिटल आपका ज़्यादा इसमें नहीं चाहिए होगा। आप आसानी से यहाँ पे वर्किंग कैपिटल अगर मंथली अगर खर्चा देखते हैं तो आप जब भी आपको ऑर्डर मिलेगा तो गुड्स खरीदना पड़ेगा, मे बी लिक्विड खरीदना पड़ेगा। तो चलिए उसको अगर हम पाँच हज़ार रुपये पकड़ते हैं। और आपका एम्प्लॉय, एम्प्लॉय मतलब यहाँ पे खुद पहले तो खुद शुरू कीजिए, उसी के साथ साथ बाद में सेल्स कॉलर या किसी को आप पार्ट टाइम हायर कर सकते हैं, उनको आप पाँच हज़ार रुपये प्लस इंसेंटिव दे सकते हैं कि आप जितना कन्वर्ट करोगे उतना आपको इंसेंटिव मिलेगा। और उसी के साथ साथ यहाँ पे पीपीई किट और मास्क आप ज़रूर आप इस्तेमाल कीजिए खुद के लिए भी और अपने कस्टमर्स के लिए और अपने आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए भी। यहाँ पे पीपीई मास्क अगर आप खरीदते हैं तो पंद्रह सौ रुपये से आपका दो हज़ार रुपये एट मैक्स बहुत सारे पेयर आपके यहाँ पे आ जाएंगे। तो इस जगह पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मार्केटिंग बजट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको तो मार्केटिंग करना पड़ेगा। बिजनेस जब शुरू करते हैं मार्केटिंग करना पड़ेगा, मार्केटिंग नहीं करेंगे तो लोगों को आपके बारे में कैसा पता पता चलेगा। तो ऑनलाइन मार्केटिंग कीजिए, अराउंड पाँच से दस छः हज़ार रुपये प्रति महीना खर्चा कीजिए एंड मेक श्योर दैट एक रुपये खर्चा करने से आपका एक रुपये से ज़्यादा इनकम होना चाहिए। एक डेढ़ रुपये या दो, दो रुपये या तीन रुपये आपका पर वन रुपी स्पेंड के ऊपर अर्निंग होना चाहिए, नहीं तो फिर फ़ायदा नहीं है। आपको मार्केटिंग स्ट्रैटेजी जो है उसको इस्तेमाल करना पड़ेगा। But I would prefer that आप मार्केटिंग जो बजट है उसको सोशल मीडिया मार्केटिंग में डालें, एसएमएस मार्केटिंग में डालें और बहुत सारे जो जिसको एम्प्लॉय को हायर किया उसको कहिए कि मेल करने के लिए, एसएमएस करने के लिए जितने भी अपार्टमेंट ओनर्स है, सोसाइटीज़ हैं, उनके मेल आईडीज़ रहते हैं, उनके वेबसाइट्स रहते हैं, एच आर एच आर के नंबर रहते हैं, उनके साथ संपर्क करने के लिए ताकि उन तक आप रीच करके अपना सर्विस जो है उनको प्रोवाइड कर सकें। तो यहाँ पे आपकी प्रॉपर्टी क्या चाहिए होगी? प्रॉपर्टी तो यहाँ पे नहीं चाहिए आपको, तो दूसरे के प्रॉपर्टी में जाना पर जाके काम करना पड़ेगा, तो यहाँ पे वैसा कोई कॉस्ट नहीं है। पर हाँ, आपको यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन पे ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि ऑब्वियसली लॉकडाउन में ऐसे जगह पे तो आपको आपके पास ट्रांसपोर्टेशन हमेशा होगा नहीं। तो बाइक या कोई भी वैन आप भाड़े पे ले सकते हैं, रिक्शा आप भाड़े पे ले सकते हैं, ऑटो रिक्शा जो होता है वो आप भाड़े पे लेके काम कर सकते हैं। रेंट के लिए आप उनके साथ बातचीत कर सकते हैं कि इस जगह पे इस तारीख को इतना घंटे हम लोग काम करेंगे, आप कितना लोगे। तो पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये, हज़ार रुपये डिपेंड करता है आपके नेगोशिएशन का पावर के ऊपर और आपके लोकेशन के ऊपर। तो इसी तरीके से ट्रांसपोर्टेशन आपको अरेंज करके रखना पड़ेगा। और, और एक चीज़ जो आप आपने देखा होगा कि इक्विपमेंट में investment अगर आप करते हैं तो दस हज़ार रुपये से भी अगर आप शुरू करते हैं यू कैन डू दैट. और अगर आप मैकेनाइज्ड, एकदम प्रोफेशनल मैकेनाइज्ड करना चाहते हैं तो आपका पचास हज़ार से दस हज़ार ले दस हज़ार से लेके पचास हज़ार तक आपका पूरा जो बिज़नेस का जो हार्डवेयर है वो आपका कम्प्लीटली बेस्ट क्वालिटी का अब आ जाता है। जैसे आपने देखा है कि यहाँ पे हैंड स्प्रेयर है, मशीन स्प्रेयर है, पूरा चीज़ जो आपका within ten thousand to fifty thousand आराम से आपका हार्डवेयर सेटअप तैयार हो जाता है। एंड इट विल डेफिनेटली अगर आप सही तरीके से यूज़ करते हैं दो तीन साल तो आपका चलना ही चाहिए और आपका इससे बहुत ज़्यादा पैसा रेवेन्यू जो है आपका जनरेशन हो ही जाता है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए बात करते हैं मार्जिन की। मार्जिन यहाँ पे टिपिकली आपके डोमेन के ऊपर डिपेंड करता है। जो मैंने यहाँ पे मार्केट स्टडी किया है वहाँ पे मैंने देखा है कि आपका साठ पैसा से लेके तीन रुपये प्रति स्क्वायर फीट रेसिडेंशियल कमर्शियल का आप देख सकते हैं, यहाँ पे नेगोशिएट आपको करना पड़ेगा। अगर मिनिमम यहाँ पे आपका हज़ार या दो हज़ार या इवन तीन हज़ार स्क्वायर फुट का अगर आप बिल्डिंग का काम करते हैं तो यहाँ पे एक एक बिलिंग आपका ये एक एक काम जो करने वाले हैं यहाँ पे अठारह सौ अठारह सौ लेके दो हज़ार रुपये तक आपका हर एक काम का बिलिंग वैल्यू होता है। So not bad at all. यहाँ पे आपका खर्चा जितना होगा आप इवेलुएट कर सकते हैं कि एक एक रूम स्प्रे करने के लिए पर स्क्वायर आपका एक रूम अगर हज़ार स्क्वायर फुट स्प्रे करने के लिए अगर आपका हाफ लीटर या पौन साढ़े सात सौ एम एल अगर आपका लगता है, लेबर कॉस्ट मिला के आप अपना कॉस्ट एनालाइज कर सकते हैं। उसी में देखेंगे आपका 40 टू 50 परसेंट जो है मार्जिन आराम से निकल के आता है, क्योंकि अगर आपका फ्रेंचाइजी बिजनेस में 15 परसेंट अगर मार्जिन होता है so definitely there is huge amount of revenue there which you can generate from this business. तो यहाँ पे कंपटीशन कौन है? कंपटीशन हर कोई है, क्योंकि यहाँ पे बैरियर, यहाँ पे एंट्री बैरियर नहीं है। कोई भी आपका मशीन खरीद के बिजनेस शुरू कर सकते हैं, क्योंकि आप जैसे शुरू कर रहे हैं entry barrier is very very low, कोई भी शुरू कर सकता है। और यहाँ पे जो लेबर जो चाहिए आपको, जो वर्कर जो चाहिए, you do not need very highly skill labour, you need low skill labour और या सेमी स्किल लेबर। आपको हाई स्किल लेबर तो यहाँ पे चाहिए ही नहीं, क्योंकि हाई स्किल लेबर कोडिंग या टीचिंग पर्पस के लिए आपको चाहिए होता है, पर यहाँ पे तो वो सब तो दरकार नहीं, आपको सिर्फ जाके स्प्रे करना पड़ेगा। बेसिक जो ट्रेनिंग है वो आप ऑनलाइन के माध्यम से सीख सकते हैं या खुद ही प्रैक्टिस करके अपने बंदों को सिखा सकते हैं। सो लो स्किल लेबर यहाँ पे चाहिए, और यहाँ पे क्योंकि एंट्री बैरियर बहुत कम है सो इस पे भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और उसी के साथ साथ जितने भी सारे आपके पेस्ट कंट्रोल कंपनीज हैं जो जो पेस्ट कंट्रोल का काम करती हैं, that is your biggest challenge, because वहाँ पे they are already dealing with sanitization, you know sanitation, so they can intrude in your domain. But यहाँ पे आपको छोटा छोटा करके शुरू करना पड़ेगा, छोटे छोटे अपार्टमेंट को लेकर शुरू करना पड़ेगा। कमर्शियल लार्ज स्केल आप अभी नहीं कर पाओगे because you do not have the capacity and you do not know the cost which is involve, and also वहाँ पे आपका ओवरहेड अंडर द टेबल बहुत कुछ चलता है which you don't know. So मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि start off small, then you can grow, you can grow and become a successful business owner. आपका मार्जिन भी बढ़ेगा, रेवेन्यू भी बनेगा डेफिनेटली। तो इस जगह पे आप कैसे जीत सकते हैं? यहाँ पे आपको एग्रेसिव मार्केटिंग करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे आप देख पा रहे हैं कि इस वीडियो को और 10 लोग अगर देखते हैं, 100 लोग अगर देखते हैं, आपके कॉम्पिटिटर आपके बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको एग्रेसिव मार्केटिंग करना पड़ेगा। दूसरा है आपको प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स करना पड़ेगा कि कोई अगर कॉल करता है कि अभी मेरे को आधा घंटे में चाहिए तो आप आधे घंटे में उसको सर्विस दे सकें। और उसी के साथ साथ आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि सब्सक्रिप्शन में कैसे खेलें। आपका ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैं पर स्क्वायर फुट करूंगा, आप बोलेंगे कि मैं आपका पूरा बिल्डिंग का काम कर दूंगा, मैं महीने का छः हज़ार रुपये लूँगा या हर महीने पाँच हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये, सब्सक्रिप्शन बेसिस में काम करें ताकि और आप छः महीने का कॉन्ट्रैक्ट उठा लो उठा लो उनसे। तो इससे क्या होगा कि कस्टमर आपके साथ हमेशा लगा हुआ रहेगा। नेक्स्ट आ जाता है कि आपको ट्रांसपेरेंट प्राइसिंग रखना पड़ेगा। ट्रांसपेरेंट प्राइस प्राइसिंग मतलब आप जो भी चीज़ इस्तेमाल कर रहे हो उसका दाम आप डाल दो, लेबर कॉस्ट डाल दो, साफ़ सुथरा प्राइसिंग रखो ताकि जो बायर है उसको भी पता चलेगा कि हाँ बंदा जो है अच्छा सर्विस दे रहा है और सर्विस के लिए इतना इतना ले रहा है, ये आपका लिक्विड के लिए इतना है, इतना है, इतना है, क्योंकि दूसरा बंदा आके बोलेगा मैं सस्ते में आपका काम करके दे दूंगा, फिर आप कैसे कम्पीट करोगे। और बेहतर मटीरियल इस्तेमाल करें प्लीज़ यार, मटीरियल जितना अच्छा, क्योंकि ज़्यादा कॉस्ट होता नहीं है, और जितना अच्छा मटीरियल मतलब सुगंध वाला मटीरियल इस्तेमाल करोगे तो कस्टमर भी खुश होगा, बोलेगा कि हाँ भाई बंदा सही है। नेक्स्ट हो जाता है कि आपको अपसेल करना पड़ेगा। जो सोचिए कि आपका सैनिटेशन या सिक्योरिटी सिक्योरिटी अगर प्रोवाइड करते हैं, या मे बी कोई भी काम वाला भाई या मैन पावर प्रोवाइड करते हैं, उनके साथ आप कोलैबोरेट करके अपना जो सर्विस है वो अपसेल कर सकते हैं और उनको एक मार्जिन प्रोवाइड कर सकते हैं कि आप अपना मेरा माल बिकवा दोगे तो पूरा बिलिंग पे मैं आपको टेन परसेंट कमीशन दूंगा या पाँच टका कमीशन दूंगा। तो इसमें फ़ायदा ये हो जाता है कि वो बंदा जो है वो अपने स्वार्थ के लिए ऑब्वियसली अपने बेनिफिट के लिए आपको प्रमोट करता है अपने कस्टमर बेस को, तो आपको यहाँ पर ज़्यादा माथामारी नहीं करना पड़ता है और आपका रेफरल पे जब जाएंगे कस्टमर तक अप्रोच करेंगे, so it becomes much easier to convert that customer. तो जैसे आपने देखा कि इस वीडियो में मैंने आपको पूरा डिटेल्स बताया कि कौन आपका कस्टमर है, यूज़र कौन है, बायर कौन है, कहाँ से इक्विपमेंट मिलेगा, इसका कैसा स्कोप है, फ्रेंचाइजी भी ऑलरेडी शुरू हो चुका है। तो अभी आपको पता चल गया है कि किस तरीके से इस बिज़नेस के माध्यम से आप अपना लॉकडाउन है तो क्या दिक्कत है, आपकी किस्मत लॉकडाउन में नहीं है और आप इसी तरीके से एक सक्सेसफुल बिजनेस शुरू करके खुद को आगे लेके जा सकते हैं। उसी के साथ साथ इस वीडियो को अगर आप ये वीडियो अगर आपको पसंद आया और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं और हमारे प्राइवेट ग्रुप के साथ आप जुड़ सकते हैं जहाँ पे आप अपने बिजनेस के बारे में कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है पूछ सकते हैं और यहाँ पे आपको हैंड होल्डिंग हमारी ग्रुप प्रोवाइड करेगी ताकि आप अपना सफल बिजनेस शुरू कर सकते हैं। Thank you, take care, bye bye. खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और अपना बिजनेस को साकार बनाइए StartupYogis के साथ।